उत्राखंड में आफ़त बनी बारिस, कई नदियां तूफान पर मौसम विभाग ने रेड अलर्ट किया जौरी पहाडों पर आफ़त बनकर बरस रहा पानी बढ़ रहा लेंड स्लाइड का खत्रा उत्राखंड में पहाडों पर पानी का प्रको दिखाई दिरा है लगातर बारिस की बाद उत्राखंड में कई जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है हलद्वानी से नैनी ताल तक मौनसून की बारिस तबाही मचा रही है ज्यादतर इलाकों में नदियां उपफान पर हैं पहाडों पर लेंड स्लाइड का खत्रा बढ़ता जा रहा है इस कारण उत्राखंड की मुख्य मंत्री धामी ने सभी जिलादिकारियों को अलर्ट पर रहने का निर्देश जिया है बतादे की बारिस से उत्राखंड की दोसों से ज़्यादा सरकें बंध हो चुकी है नैनिताल, पित्थोरागड, पागेश्व जिले में सरकारी और गैट सरकारी सभी स्कूलों में छुट्टी घोशित कर दी गई है इस बीच मौसम विभाग ने ऐसा ही मौसम बने रहने का नुमान जवताया है इसलिए अभी खत्रा तला नहीं है उत्राखंड के पहाडों पर इसकदर बारिस हो रही है कि अभी अब बारिस मुसीबत बन चुकी है कुमाओ से लेकर पोड़ी गड़वाल तक बारिस होने से नदियां उफान पर है मौसम बिभाग ने कुमाओ के साथ चमूली, कोड़ी, रूद्र प्रयाग तक रेड अलेट च्वारी कर दिया है ननिताल में बीते दो दिन से लगातार हो रही बारिस के बाद कैची धाम के पास शिप्रा नदिय उफान पर है ऐसे में प्रिशासन सेलानियों से लगातार अफिय कर रही है कि विन्नदियों किनारे संभल कर जाए साथ ही ज्यादा घड से बाहर ना निकले